कि प्रापाजी ने कहा कि अगर तुम यह प्रसंद करना चाते हो तुम्हें गरन्तों को बाटो नहीं है प्रापजिन ने केवल ये नहीद का मैं ग्रन्त Doch उन्हींए का और बाटो दोनों प्रापा जी ने इतना भी कहा कि अगर तो इन ग्रंथों को बाटोगे और पड़ोगे नहीं और कोई तुमार से पूछे इन ग्रंथों में क्या है और आप कह दो कि हमें पता नहीं तो शुबा नहीं देगा जैसे आज इकादेशी का अफसर है तो करना चाहिए कि 25 माला जाप करें और 25 माला जाप के साथ ग्रंथों को हमें रोज पढ़ना चाहिए तो यहां यह संदेश दिया जा रहा है कि ब्रह्मनान्दा प्रभू ने भागवत-गीता की जो मैनुस्क्रिप्ट है यह प्रभपाजी को दिखाई उरसमें प्रभपाजी खोज रहे थे कोई publishing house जो की इस ग्रंथ को प्रकाशित करें यह जो भागवत-गीता हम पढ़ रहे हैं आज भागवत-गीता यह था रूप यह प्रभूपाजी का दूसरा अनुवाद है प्रभपाजी ने भारत में पहले अनुवाद किया था भागवत-गीता का क्यलकठा में और उन्दुन में प्रभपाजी के पास कोई सुविदा नहीं थी उधारन के लिए कोई सेकेटरी नहीं था कोई टाइप राइटर नहीं था कोई computer नहीं था प्रभपाजी ने अपने हाथों से पूरा तात्परिया लिखा था तो अनुआ तो कर लिया था प्रभपाजी और काफी समय के लिए कोई नहीं मिला भारत में जो की स्योग देने को तियार था गीता को प्रकाशित करने पर कितनी दुखी बात है न प्रापजी अनेक धनी वे पारियों को मिले सब ने कोई ने कोई बहाना दे दिया स्वामी जी हम तो नहीं कर सकते फिर स्वामी जी को मदरास में चिनाई जिसे आज कहते हैं वह एक व्यक्ति मिला जिसने कहा कि स्वामी जी अपनी मैनेज कि देखाओ मैं देखना चाहता हूँ कितनी अच्छी है और शैद मैं तुमारा से यो करूँ तो प्रापजी दे खुश हुए कि वह चिनाई से लोटे हाँ मदरास क्याकरा वो जब क्याकरा पहुंचे उन्हें क्या सूचना मिली कि उनके घरवानों ने रद्धी समझते हुए उस किताब कागज को बेच दिया जैसे भारत में रद्धी को पुराने कागज ख्रीते हैं आभी भी खरीते हैं आज काग़ में वह रद्धी बुलाते ऩ तो रद्धी वाले आकर पुरहने कागज लेते हैं और थोड़ा उसके बदले में थोड़ी रखम देते हैं तो उसी प्रकार परफब जी के घर वालों ने जब प्रावपाजी प्रचार के लिए गए थे उन्हेंने सचा ये दो रदी है और रदी के भाव में बेच दिया गीता की पूरी मैनिस्क्रिप्ट जो प्रावपाजी ने अनेक सालों के प्रयाज से त्यार की थी अगर कोई सधाने व्यक्ति होता तो उसका दिली तूट जाता हम प्रावपाजी ने फिर से अनुबाद किया पूरी गीता का फिर से अंदाजा लगाओ कितने सालों का परिशम था और जब वो अमेरिका पहुंचे तो अमेरिका प्रावपाजी गहे थे श्रीमाद भागोतम प्रतमसकंद को साथ लेकर प्रतमसकंद को प्रावपाजी ने प्रकाशित किया था जब वो बिरंदावन में विराजमान थे रादा दामदौर मंदर में आप दिली के भगतों का बड़ा सुभागया है मैंने आपको कई दफा कहा है क्यूँनकि जब प्रावपाजी रादा दामदौर मंदल में निवास कर रहे थे कागज खृदने के लिए कागज खृदने के लिए जैसे कि नाचे जन्यख षटा कनक ले क्ली यह दालमिया खांदान है जाइदियाल डाल में आशा नाम था उन्हें ने प्रापाजी का काफी स्योग दिया भागवतम को प्रकाशत करने में और फिर उसके परश्टाच प्रापाजी प्रिंटिंग प्रेस में जाते थे जहांकि खुद खड़े होकर प्रापाजी छपवाते थे उसके बाद फिर प्रापाजी वो काफाज को उठाकर ले जाते थे बाइंडिंग के लिए किताब छपने के पाद बाइंड करनी पड़ती है आजकल तो जो बड़े बड़े प्रिंटर हैं उनके पास छपाई की सुविदा बाइंडिंग की सुविदा सब एकी स्थान में पुर्ण दिन में ऐसे नहीं थी खागज एक जगह ख्रीदो चापो एक जगह छपा और बाइंडिंग के लिए एक तीसरी जगह तो इस सब प्रापाजी खूद करते थे कहां आपके डेली या हस्तेनपुर शहर में और किताब को त्यार करने के बाद क्या करते थे बेचना बेचने के लिए क्या करिया था जो सेरकार की लाइबरी इस थी उन्हें मिलने जाते थे शराप भक्तों ने एक तस्वीर दिखी होगी प्रापाजी की सवर्गे लाल-बादुर शास्त्री के साथ जो प्रदान मानती थे उस समय तो प्रापाजी लाइबरी में जाते थे ने सकते हैं कि ऐसा था सीरा है कि शाइन जाहर को का Tomb चींपाई के लिए प्रसे ख़ाना पड़ता है ऑपको प्रेज़ के वांतना पड़ता है शे justamente कि स्वाट श्यक्तिaty